तो आप अपने तारुफ करवाएं से, नहीं है तो तब भी आप उसके साथ बातचीत करें, इससे आपको पता चलेगा कि उसका कॉंशियस नेवल कितना है, सेमी कॉंशियस है, अनकॉंशियस है, आप बातचीत करें जी, असलाम वरेकों भाई साब आपको क्या हुआ है, कोई को रिस्पॉंस ने मिला, कोई जवाब नी मिला तो आप उसको चुक्की काटेंगे, बगल के नीचे चुक्की काटेंगे, ताहां कि जो भाई से साथ खड़े भी लोग है, वो ना देख सकेंगे आपने चुक्की काटी है, कि हजारु दभा ये वाक्या हुआ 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 है कि हमारा बंदा जखमी है, वीमार है उपर से आप चुक्या काटेंगे, तो अगर आपको जवाब मिलता है, वो हरकत में उससाब महसूस करते हैं, उससे आँखें ब्लिंक किया है, या होश मे आया है, आप सबज आएंगे वो आ रहे होश में, आप उसके बाचिक करें, उसस प्रूपने का मकसद क्या होता है, जब वो बोल पड़ा है, तो आप उससे साइन शिक्टम के बारे में अची तरह आप उच सकते हैं, अब ये कोई भी विक्टम है, फैस करने, कोई भी विक्टम हो सकता है, जिसका देर इस नो रिस्पोंस, अब ये विक्टम इंसिगेंट म आपने का एक पहला काम C, जुस्टा A और चो पहर इस रख, C से अच्छा एक प्रॉफेशन स्टार करना है, तो बी से ब्रीदिंग, तो एक जो CPR का लेटेस और अध्लास तरीका है, जो प्रॉफेशनल के लिए है, उसके अदर के अदर के आपको भी मोगा दूँगा को उसक प्रॉफेशन पर मिनेट होगी, तहां कि एक मिनिट में एक सो प्रॉफेशन आपके इस रिफ्तार के जाए, तो काउंटिंग का तरीका यह होगा, जब आप 20 के बाद आप दुबारा 1 में आएंगे, ठीक है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 के बाद आप कहेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, को आपके बाद आपके दूसरा साइकर का बीड होगा है, तो अब क्परेशन देने का तरीका यह होता है, जो विचम की ज़्टे के चेस्ट है, यह आपके कले से लेके पेट कर एक मोटी हड़ी होती है, इसको स्टनम के दोनी तरफ रिब्स होती है, पस्लिया होती है, क्लैप्स होँ जाएगी चेस्ट उसकी, इसलिए आपने सेंटर ऑफ दा चेस्ट, ठीक है, स्टनम के ऊपर आपने दबाऊ डालना है, और हाथ आप ऐसे हाल स्वाल की आप बाजू आपने बाजू आपने बाजू के पावर लगे, पजाए इसके पिर आप हाथों के साथ ऐस आप बहुत जदी ठक जाएगी, तो पूरी बाड़ी का वेट कैसे लगेगा तो बाजू के ऊपर पूरा वेट डाला, ठीक है, चैस के बिलकुँ सेंटर में आपने हाथ रखे, आप ऐसे कंप्रेशन देंगी, ठीक हो गया, अब 30 कंप्रेशन, फिर अगर आप फू ब्रेथ कि अगर आप में से किसी के प्रोफेशन ट्रेनिंग के लिए है, तो किसी ने लिए है, मूँ खोल के माउच के साथ आपने एक सील बिनानी है, माउच तु माउच, ऐसे सील बिनागे पूरे जोर्वे से आप सांस देना है, उसके लिए आप कोई कपड़ा या रुमार को ची किसे होता क्या है, आप की तो सवाल आना चाहिए कि ऐसा हम क्यों करते हैं, वजह यह होती है कि डेथ की दो टाइप्स होती है, तो अगर आप चार से शे मिनट के अंदर अंदर उसकी सांस बहाल कर दें, सिप्यार करके आप उसकी दिन और सांस को चिला दें, तो अगर आप क्लिनिकल देथ किसा रिवर्स बहुता है, वो बज जाएगा, लेकिन अगर ज्यादा टाइम जब घुजर जाएगा, सांस बंद हुए, दिल काम निक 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 कर रहा है, तो आप से 10 मिनिट के बाद वो क्लिनिकल देथ से बियोलोगी देथ में जाएगा, और बियोलोजिक लेकिन आपने चेक करनी है, गर्दन वाली नबस बजा ये होती है, कि इसको करोटीट पल्स यहांगामी नबस कहते है, कि यह वो नबस है जो 11 और तक, यह आखरी दग जब तक कि रिसान्स जिन्दा होता है, यह नबस गाएब ही होती है, यह मुजूल रहती है, बाकी नबस बनुग तरफ होती है, लेकिन एक टाइम है एक तरफ से चेक करनी है, आथ कि यह एसे तीन ओगलियों के जो फोटे है, पोर्स है, इनके साथ ऐसे अटी के साथ थोड़ा सा दबा कर रहते है, उस हारी चेक करें ज़रा पर यह पारी है, यह इस तरफ से यह इस तरफ से, करते हैं, साथ करते हैं, उसको अक्सीजन शाविल करते हैं और पूरे जिसम के एक इसे तरफ पहुचाते हैं, मेजे रोल हार का होता है, जब हार काम नहीं करता है, तो क्या होता है, बल्स प्लाइ जो है, वो रुख जाती है, अब जिसम की एक एक हीसे को जिदा रहने के लि जो शुर्मियल बेवित्पाटके में में गुंदाईंता को थे में के कांद उसकाता है। छिदिल रहा होता है हुं में भिभिधू है उनके मुमेंट हुआ है थोे हुआ उनकी मज़ूरा है फैसि वस नबज के दार में धगने से पता कर लें किंछ दिल कर लेहा है अब वो slow है या fast है वो फिर उस मुक्तली बीमारियों की वज़े से उसकी जो दड़कन है वो मुतासर होती है रेट के अंदर changes आती है तो मुक्तली बीमारियों अब जो हुकमा होते थे थे वो नबज इसे कैसे बीमारी का पता लगा लेते है कोई भी बीमारी जब होती है तो लो आपके दिखें इस जो इन्मून विस्टम है जो ब्लोड इन जो रिंऊट कर रहा है उसको वो पतासिकरता है वो दिलो दिल के जो दिल के निजाम उसको भुटासर कहता है जो विमारी अगरते है थैंको इसमे इसको ये सर्क्तर थे अबरे फ़ता करने इने है है कि एज brings अगर दिल अगर काम कर रहा है तो आप इसके बास की सांस चेक कर रहे है दिल काम कर रहा है अगर सांस के ऊपर आएंगे सांस है नहीं अगर सांस काम कर रहा है तो आपने कर लिया कर लिए पर ब्रीधिंग रहा है तो फिर आप क्या करेंगे इस लो फॉल ब्रीधिंग पर बात समझ आगी है णो क्य TWC का अ या मुझेdaughter माचा चालति या करना है जिसकी प्रिद करना इसके मिने किन Story कि है Gary खोभाते हैं मिने से इस सऊच द्यूड़ करें कि ऊशिंद हां जो कि वे ह्म पर नकार हुश करना है कि मृरीज को सक्क जगाब पर लिठाएं के बिल्कुल फ्लैट सर्फिस पे, सर्फिस शुड बी समूध और हार्ट, जैसे फरेश प्रूपर, यह नहीं हो, नीचे के पत्थर हो, कांज के तुकड़े पड़े हो, आप उसको बजीद तकलीफ दें मरीद के, एक समूध और हार जगह के लिटाएं, इसको मैट्रेस के लिए और होने चेहिए, चैप़ाई के उपर भी नहीं होने चेहिए, तो आपने हार्ट इसमूध सर्फिस पे लिटाएं, इसको चेस्ट को प्रेशिन देने हैं, और चेस्स कोप्रेशन आपने सिर्फ इस्पल इतना याद रखें, आपने पर बिल्ट की स्पीड के साथ चेस्स को अब हो गया चीज, यह काम करनेंगी आप साथ लोग, अभी देखें एक में हलका सा आपको देमो भी दूँगा और आप इसे वोलिटरी ली कुछ जो आना चाहिए, आप इसको पर फॉर्म भी करें, अगर आप में एक बदो बंदे हैं, तो एक बंद अगर थक जाए तो अब किसी तो अगर सीप्यार करते वे आपको फील होता है कि कोई उसने आख बिलिंक की है या उसके फेस एक्सेशन से आपको लगा है को होश में आ रहा है, सांस की आवाज आईए, उसने बोले की कोशिश कीए, तो आप वावे स्टाव करें, इसका मजलब है वो रिवाई ह वो चुका है, उसका दिल बहाल हो चुका है, फिर आप बैठ जाए, बुटन के बाल बैठें बनो बुटन गए अब रिस्पॉंस चेक करें, बुलाएं, ठपकी दें, शुट्की काटें, अब रिस्पॉंस नहीए, तो आप क्या करेंगे? चेस कंप्रेशन स्टार कर दो, र तो दो चेस्ट का भी तो है रहा फिरास करके तो फिर्वेश्ट करने है अगर बस तीक है अब आज़ इस ने निए उट्पशन तेर जोर से तागे प्रक्ष बड़ाना है नहीं फुरा और ज़र ज़र जोर बोडी का वज़न आलना है बोडी का निये अपने बाजू इस तो नहीं करना है और बच्चे का कैसे होगा कि सबसे पहले आप इजास ने बच्यों को फिर उसकी करदन और कमर नाजुत होती है आपने उसको अनटेंड़न ने चोड़ना है उसको स्पोर्ट देनी है अगर हाथ में उठा रहे हैं बोड में ले रहे तो आप एक हाथ सरके निचे रखें और कमर के निचे अपनी बाजु रखें या बेतर है लटागे कर लें टेबल के उपर जमीन लोपर तो ऐसे खड़े खड़े भी कर सकते हैं यह देखें कमर और गर्दन को कैसे स्वोट दिया में उसके बाद आपने सेंटर वाली जो आपनी उगलिया है ठीक है वो मिडल फिंगर्स आप इसका सिप्यार करेंगे ठीक है यह चेस के सेंटर में एड दे सेंटर अफ दे चेस्ट आपने अगलिया रखी और प्रेस करेंगे जिका कितना करेंगे बच्चे का आपने मैक्सिमुम एक निच्ट रखेंगे यह यह का आपने करते रहना है याद और पाव में पकड़न यह तो गया तो गाले में प्रिखेंगे और प्रॉल्म एक फोरन बॉर्ड एर्र आप इससे पहले के वह बिशुछ हो जमीन पर गिर जाए इसको जाके स्पोर्ट दें अपना तारूफ कर आए उससे पर्मिशन लें तो अब जैसे तक हैं आप आप ज कि युनिवर्सली चॉकिंग की ये अलामत है। इसको चॉकिंग बोलता है। गले में की चीज़ पंसी ही है। सबसे पहले गेज अपना तारुफ किया जी साहाँ मेरा नमसाद है। मैं 1122 से आयो आपको मज़द कर सकता हूँ। इससलें बोलन के सारी लेही कुछित. अधिक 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 है। शक्रा सकते हैं। इसको आपको गिलेगों तो आपको अधिके क्यां पोजिड़ा लें के जा您ें। यह पोजिशन बनाके सबसे पहले दोलू हाथ ऐसे बगल के निच्छे से लेकर जाने हैं और पकड़नी आप चुड़वाएंगे और साथ कहेंगे भी कि बाइस आप चोड़ दें हाथ चोड़ दें में तांग आपकी मदब कर सको थोड़ा सा गदन को आगे जुका देना है उ यहां पर जो बेली बेटन है उसके सेंटर वली जगह आप देख लें नाफ कहा पर है आप इसे अंदर रखे मुका बनाना है इस तरह और ऐसे रखना है सब्सा हाथ उपर रखेंगे हम इनको अब्डॉमिल थ्रस्ट देंगे इंवर्ड एड अपवर ऐसे अंदर उपर ऐसे अगें आपने वही काम करना है गर्दन और कमर को स्पोर्ट देनी है ऐसे और उसके बाद आपने दो उग्यों के साथ ऐसे उसको चेस्ट थरस्ट देना है ये वाइन टू त्री फॉर फाइफ टा लेना है फिर उल्टा लेना है उल्टाते में बाद मुह नाक के आगे हाथ तोड़ी को पकड़ना है यहां से अधर मुह के आगे हाथ रखेंगे तो चीज बाहर कैसे आईगी और नीचे स्लोप लिए रखना है ता जो बाहर की तरफ नीचे की तरफ चीज निकल के जाए और फाइफ बैक ब्लोस देने हैं पांच दफा कमर के ओपर थपियां देनी है पर फाइंदर की जानी ओफ फेंट तो यह पांच बाहर दो जा लिए फिर उल्टा लें टीक है एक दो लिए चार पांच तिरह से एक चार फांच टीब हो गया यह काम आप कर सकते हैं और देखें कि नवाला ले बड़े बड़ा नहुल कई फिर बड़ा सब्साल टीक आब तर्ज कई रोशनी पर भाय नहीं करें धूरे सामय है तो फाल के पायर नहीं करेंगे, नुशर को में थालने करना है। अब बुद निकादें वहां से कोश्च करते हैं तो पर और नीजे से कस्की बाथ उस्पिटल जाएंगे तो क्या होगा एंटी स्नेक में लगेगी आप जीब हो जाएंगे या स्टिल देर चांसिज के साफ जरीला ना हुआ हो या कम जरीला हुआ हो इस चांसिज के साफ कम जरीला था बहर जाएंगे बच जाएंगे